नमस्कार श्वागत करते हैं ITT News में मेरा नाम दीपक है और आज एक ऐसे बिश्राय पर आज बाते करेंगे जिसको सुन करके आप भी इन सभी चीजों में रूची रखते होंगे स्मार्फोन यूज अगर आप कर रहे हैं तब ही आमारी वीडियो को देख रहे हैं लेकिन क्या आपको पता है कि स्मार्फोन यूज आप करते हैं और आपकी सुरक्षा का ध्यान आपकी सरकारे देती हैं किस तरीके से ये खबरी ये जनकारिया आपको जाननी चाहिए किस तरी शाइबर गटनाओं को लेकर के अपनी तत्यपरता अपनी मजबूती और अपनी ताकत को बढ़ाया है किस तरीके से आपके बैंक में या फिर आपके पास एक कॉल आता था कि आप करोरपती खरपती अरपती बन चुके हैं और ऐसे में आपको कुछ लुभाने वाले वादे ब अजर 24 तक इसमें बहुत बड़ा बदलाव किया है ग्रीमंत्र अमित्साद वारा एक और बड़ी चीश की श्विकृति दी गई प्रधान मंत्री का शपना में ग्रीमंत्री अमित्सा का एक और सपना कैसे जुड़ा किस तरीके से प्रधान मंत्री चाहते थे कि भारत जो है वो digital के दुनिया में सबसे बड़ा नाम कमा रहा है भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंतर होने के साथ अब दुनिया का digital लोगतंतर भी लगतार बन रहा है ऐसे में आज किन बातों को लेकर के हम आपके बीच में जनकारी देने वाले हैं तो आपने अच्छे शिश शमझ लिया होगा दोस्तों आज इन खबरों को बिस्तार से समझाएंगे कि कैसे आपके पैसे जब भी कोई साइबर क्राइम की घटनाओं से कट जाते थे आपके साथ कोई फ्रॉट होता था और किस तरीके से आपके पैसे रिकवर किया जाते थे इन सबी चीज़ों के बारें बताएंगे बताएंगे कि कितना पैसा रिकवर भारत में किया गया है लेकिन उश्य पहले कि आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें लाइक टारगेट रखते हैं 5,000 और उमीद है कि आप हमारे दर्शक और वीवर्स जो भी है वो पूरा जरूर कर देंगे दर्शल उसे एक आकड़े के मताबिक 83 करोड से जाड़ा भोकता भारत में है जो इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं जिनकी जीवन सहली इंटरनेट पर डिपेंड है हलाकि अगर आप एक पकड़ी या फिर अगर आप छोटी से चीज़ों को सुई तक खरीदने जाते हैं तो एक रुपे की पेमेंट भी आप आप उनलाइन करते हैं जाड़ा तर क्योंकि इस वक्त आपका पैसा सुरक्षित है आपके फोन से जब पेमेंट होने वाली है तो कोई चिंता वाली भी सह नहीं है गली कश्वे के तमाम दुकंदारों से ले करके छोटे छोटे उद्योगपती और छोटे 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 लोगों ने भी फोन पे का यूज करना सुरू कर दिया डिजिटल पेमेंट लेना सुरू कर दिया ताकि उनके रोजगार और उनके चीजों में ब्रिधी आए लेकिन इसकी सुरक्षा के ध्यान हमारी शरकारों ने दिया था और इसके साथ आपको एक बिसेश तोर पर बड़ी जनकारी बता करती है दस जनवारी 2020 में गिरी मंत्री इसे अपना घरा जंडी दिखा करके कहीं न कहीं सुकृती देते हैं उमीद रहती है कि बहुत सारी चीज़े बदलेगी भारत की एक बहुत बड़ी पहचान इससे बदलेगी और धीरे धीरे उनके मन मुताबिक चीज़े बदलती हु से जादा शिकायतों का निप्टारा किया गया है क्या आपको पता है कि 5 लाख जो हमारे शब्दों में इतने आसान भासम आप समझ रहें ये 5 लाख बहुत बड़ा आकड़ा होता है और ऐसे में ये 5 लाख जो आकड़े हैं वो अपने आप में बड़े हैं 5 लाख सिकायतों का निप्टारा किया गया यह भारत की वो पहचान थी जो जो 2020 में लाई गई और 2020 में 10 जनवरी के बाद में इसे ग्रीन जंडी मिलने के बाद लगतार कारे करता नजर आया हाला कि दोस्तों आपको यह भी बता दे कि और इसे में इसे पूरे भारत में लगभग लोगों ने अपनी शिकायतों को दर्ज कराया लोगों को महतपूर्ट और तरीके पता थे किस तरीके से अपने पैसों की रिकवरी करनी है और इस तरीके से लगभग आपको दादे की 14 करोड बार इस पर आपको दादे की सिकायत द किया गया साथी साथ 66000 छुरा रही है हमारी चीजों को चुरा रही है उन अप्लिकेशनों को भी बैंड किया गा खास दोर पर गिरीमंत्रामिस्सा ने इन चीजों को जब थी अपने सामने लाया तो उन्हों नें देखा की अगर हमारे मंत्राले में ँस चीजों तो जाधा से जाधा इस पर भारतिये रास्ट्य शुरक्षा के साथ भारतिये साइबर रास्ट्य शुरक्षा का एक अलग महत्पूर बिसे रहा दोस्तों इससे लगबग देश में कई चीजें सुचारू ढंक से बहतर की गई है बात है हलाकि इसको ले करके शरकार की इस परियास को ले करके शराहना की गई थी इसके साथ आई-फोर-शी के जरिये अब तक 500 से अधिक जिया अपरादिक साइवर क्राइम की घटनाओं को ट्रैक किया गया है यह बहुत बड़ी अपरादिक घटनाएं होती है तो 17,000 से अधिक NCC के अपको तारी केंडिडेटों को त्यार किया गया इसको ले करके ताकि भारत में जब इसकी जरूरत हो जब इसका एक विवस्था लायाज है तो सरकार बड़ी असान तरीके से इन बच्चों का इस्तमाल कर शेगी इन लोगों को ला सके तो इसके लिए भी इनने ट्रेंड किया गया इनने लगतार ऐसी चीजों से ट्रेंड किया गया आई-फॉर-झी के मादयवन से इसे ट्रेंड किया गया ये एक अपने आप में बड़ी उप लब्दी हो जाती है दोस्तों 2800 से अधिक बेऊसाइल्ड 952 से ज़़ादा मुबाईल अप्लिके सबतने चाहिए लोगों का जो पैसा ओने सोल सफित रहना चाहिए और इसके लिए शरकार ने लगतार ऐसी गलत चीजेंगे उसे बैंकरने के लिए आई-स गैसरे लगतार अपना प्रियास वह किया इसके साथ इसाथ से बता के टितीस राज्यों में अब से जादा से जादा शुरक्षित रखी जाए साल 2023 में 3.2 लाख से अधिक सीम आपको सीम जो है वो बन के गए लेकिन इससे साथ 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 दोस्तों आपको देखी लगबग 49,000 EMI को ब्लॉक किया गया है यह आपको देखी यह भी अपने आप में एक बहुत बड़ा और जो कही साथ साथ 2023 में अब तक लाखों की संख्या में ऐसी चीज़े जो है वो सामने आई थी जिससे रोखने का प्रयास किया गया दोस्तों यह थी देश की ऐसी घटनाएं ऐसा साइबर ठगी जिसको ले करके हमारी केंदर शरकार हमारी ग्रीमंत्री हमेश शाह और इसके साथ प्र इससे और भी शुरक्षित करने का प्रयास किया जा रहा है कई सारे देश हैं जहां शाइबर के घटनाएं हो जाने के बाद में उनके पास स्टम नहीं रहे ता उप्लब्दिया नहीं रहती लेकिन भारत के पास ऐसे उप्लब्दिया है भारत ने ऐसे चीज़ों को बार जाहिन वन देमार्ट